सुरोताओं नमस्कार मैं डॉक्टर प्रविन कुमार्तिवारी एन आयस की ओर से आप सभी सुरोताओं का हार्दिक स्वागत करता हूं विशय पत्र 501 से संबंधित एक विशय वर्तमान पेशेवर सिक्षक पर आज परिचरचा के लिए मैं आपके बीच आया हूं वर्तमान पेशेवर सिक्षक पर बात चित करने से पूर्व मैं आपका ध्यान आकरष्ट कराना चाहूंगा तीन अंग्रेजी के शब्दों की ओर एक शब्द जॉब जिसे रोजगार के रूप में हम हिंदी में देखते हैं दूसरा वोकेशन जिसे ब्यवशाय के रूप में और तीसरा प्रोफेशन जिसके लिए अंग्रेजी शब्द पेशा प्रयोग होता है जोब क्या है यह समझने के लिए पैसे वस्तू या किसी सेवा के बतले जब कोई ब्यक्ति कोई भी उतपादक कारे करता है वो उतपादक कारे पैसे वस्तू या सेवा के बजाय वो अपन सक का का इइंग्जिनियर का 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 कोई भी कार वह क invest कर रहा है वह जूब की स्रेणी में चाहे उस कारे के लिए सामाननिय स्किल्ज की जरुवत हो या विशेश क्रों की जरुवत हो या किसी फेजिकल टाकत की जरुवत हो वो यदि उत्पादक कारे है तो जॉब की स्रेणी में आएगा लेकिन वो विशेश प्रकार का जॉब जब किसी विशेश प्रकार के कोशल और प्रसिक्षन की आधार पर किया जाता है और जसके लिए सामान्य बौधिक कोशलों की आउ में प्रसिक्षन की जरूरत होती है कॉई भी लेमन इन पहुंत नहीं कर दो एसा जीनिये विचलों की ओल सेकता है जिसमें साम्हान्य कौशलों पर आधारित विशेश कृति सरे मोलत सभ्राइब कोशलों पर इस नियम्स के लिए शोँद होता है और यह विशेयर कशनht के आधार पर विशेश के प्रोड़ेत जन्राइब इस प्रोड़ेता की आधार पर दोड़ार है कोशलों पर आधारित होता हैं जैसे आप उधारन के रोप में चिकटसक का कारे देखें इंजीनियर का कारे देखें कम्भिटर प्रोग्रामर का कारे देखें इन सब के लिएellenा । आप gr gobierno का कारें सबके लिए एक खास उच्श बौध ही कोशलों की ज़रुवत यह विशेश क एक वोकेशन और प्रोसर्क्षण के बीच में हैं। इसको आप इस तरह से भिसमज सकते हैं कि अधिश के लिए सामान्र सरक्षण की जरूरत है तो है Спि Selbst , Tutaj इसके लिए उच स्तरिय बाधिक कौशलों की जरूरत है और विशेशेकरत श्यक्षिक पर्सिक्षन की जरूरत है वह प्रोफेशन है अब एक प्रशन उठता है क्या सिक्षन पेशा है तो आप ध्यान करें कि जब एक सिक्षक विद्याले में पढ़ाने के लिए जाता है, तो उसके सामने कौन से प्रश्ण उभरते हैं, सामानितया यह प्रश्ण उभरता है कि वह क्यों पढ़ाए, क्या हे तु है पढ़ाने का, वह क्या पढ़ाए, कंटेंट क्या हो पढ़ाने के समय करे वह यह कैसे पता लगाए कि जो पढ़ाया गया है उस ज्यान को विद्यार्थियों ने सही धंग से अर्जत किया है अर्थात्व कैसे परिक्षण करें तो यह सारे प्रश्ण एक सिक्षक के जिहन में उभरते हैं जब वो सिक्षण करने के लिए जाता है अब आप ध उठा जा सकता किसी सामान ने बौधिक्तर के सवाल नहीं है और दूसरी जो बात इसमें उभरती है वो है कि इन प्रश्णों के संदर्व में जो पुर्व में शोध हुए हैं या पुर्व में जो विद्वत जनों ने संदर्व में अनुभव अर्जत किया है उसके आधार पर कुछ सिध्धान कुछ नियम प्रक्रियाएं वह कोशल उन्होंने प्रस्तुत किये हैं और ये सारे सिध्धान नियम प्रक्रियाएं वह कोशल सिक्षन को सहज सरल और सुगम बनाती है और शोध वह अनुभव आधारित इस ज्ञान बोध वह कोशल का विशेशी कृत सैक तरिये बाधिक चिंतन के महध्यम से किये गए शोधों वा अर्जित अनुभाओं के आधार पर विकसित सिथांतों नियमों प्रक्रियाओं कोशलों आधिके विशेशी कृत शैक्षिक प्रशक्षन द्वारा अच्छे सिक्षक का निर्माण किया जा सकता है इस निस्कर्स पर हम पहुंचते हैं और इस प्रकार हम देखें तो जो मुख्य सर्ते हैं एक वोकेशन या एक जॉब को पेशा बनने के लिए प्रोफेशन बनने के लिए वो सर्ते हैं उचिस्तरिय बाधिक चिंतन शोधव अर्जित अनुभाओं के आधार पर विकसित सिथांत नियम प्रक् है और इस रोप में समयक्रता में कहते हैं कि सुक्षण एक हैं अब दूसरा जो बिंधु है क्या सबस्केशक को सिक्षण के लिए पेश्यवर होना जरूरी है तो इस अंदर्ब में दो प्रकार के मत सामने आते हैं एक मत यह कहता है कि नहीं सिक्षण जन्मजात होता है उसे किसी पेशेव और प्रसिक्षन की जरूरत नहीं है यदि कोई ब्यक्ति विशय ग्यान रखता है तो विशय का सिक्षन कर सकता है और सिर्फ विशय ग्यान ही सिक्षन के लिए जरूरी है और प्रसिक्षन की कोई बहुत ज़ादा जरूरत नहीं है और जब भी हम इस मानेता पर बात करते हैं तो हम सिक्षक के दायत्यों को सिर्फ कक्षा कक्षा तक सिमित कर देते हैं जो इसमें दूसरा मत है वो है कि नहीं सिक्षण एक पेशा है और सिक्षक इसका अभिकरता है अन्य पेशेवरों की तरह सिक्षकों में भी पेशेवर डक्षता होती है इनकी अपनी पेशेवर पहचान होती है और सोदेश्य पुर्ण तरीके से इन पेशेवर गुणों का विकास भी किया जा सकता है हम भारत जैसे एक लोगतांत्रक राष्प के संदर्व में देखें तो प्रथम माननेता की ओर हम ध्यान दें की सिक्षक सिर्फ जन्मजात होता है तो इतने बड़े आवाम को इतने बड़ी जनसंख्या को सिक्षत करने के लिए हम वैसे सिक्षकों पर निर्भर नहीं हो सकते कार किसी विशेश नियम सिध्धान्तों पर अधारित है और यह दिकिसी व्यक्ति को नियमों सिध्धान्तों का उच्चस्तरिय सैक्षिक प्रशिक्षन प्रदान किया जाए वह बहतर ढंग से विशेश को पढ़ा सकता है तो एक लोगतांत्रिक रास्ट्र में हमें शिक्ष पेशा की जो खास विशेशताएं हैं उस और में आपका ध्यान अकृष्ट कराना चाहूंगा एक विशेश विशय की ज्यान से युक्त व्यक्ति की जरूरत सिक्षण के लिए हैं दूसरी जो बात है कि वो अन्य व्यक्ति के प्रति समुदाय के प्रति वो जिन नयत्तिक मांदंडों पेशा निर्भर करता है उन नैतिक मान दंडों के प्रती समर्पित हो और अपने पेशे के साथ एक सकारात्मक लगाओ रखे ताकि वो अपना निरंतर विकास कर सके इस बात को और आगे बढ़ाते हुए मैं आपका ध्यान आकरिष्ट कराना चाहूंगा रास्ट्रिय पाथे चरिया की रूप रेखा क सिक्षकों की पेशेवर भूमिका और विस्तार से प्रकास डाला गया है और उनको बहुत ही संचेप में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा रास्ट्री पाथे चरिया की रूप रेखा यह बता रही है कि एक सिक्षक के लिए जरूरी है कि वो बच्चों के सामाज परिस्थती से कोई बच्चा निकल कर विद्यालय पहुचता है इस बात को समझनायक सिक्षक के लिए बहुत ही जरूरी है दूसरा जो बिंदु है कि वो सीखने की अनुकूल परिस्थतियां पैदा करे सिक्षण सिर्फ कोई घुट्टी पिलाने का कारे नहीं है कि विशय क की घुट्टी हमने बच्चे को पिला दे वर्तमान में जो एक लोगतांत्रिक रास्ट जिस प्रकार के सिक्षण में आस्था रखता है वो यह बताता है कि विद्यार्थी ग्यान की रचना अपने मस्तिस्क में स्वेंग करता है और एक सिक्षक का दायत तो है कि उन परिस्थि के सीखने के तरीके उसकी गती उसके प्रकार को भी समझे हरी विद्यार्थी अपने डंग से सीखते हैं अपनी अपनी स्पीड से अपनी अपनी गती से सीखते हैं तो हम जब सिखाने जा रहे हों विद्याले में तो हम एध्यान रखना चाहिए कि वह हम विद्यार्थियों को बिबिन धंग से समझें उनके इंडिवीजुल डिफ्रेंस को समझें और सब पे एक ही नियम एक ही तरीका एक ही गती लागुन ना करें साथ ही रास्ट्री पाठी चर्या की रूप रेखा यह भी कह रही है कि सिक्षक को ज्यान को बिमर्श सील सीखने की सतत उभरती प्रक्रिया के रूप में लेना चाहिए एक ऐसे परिवेश का निर्माण न करें जिसमें ग्यान उडेल के दे दिया गया बच्चों में बलकि ऐसे परिवेश का निर्माण करें कि विद्यार्थी निरंतर विमर्श सील बना रहे और अपनी ग्यान की रचना निरंतर करता रहे उसके पक्षों में सुधार नए बिं जिंगम करें उसको अपने हिर्दे में उतारे तब उस बात को माने कि हाँ ये जिन्दाइत्यों की ओर रास्ट्री पाथे चर्या की रूप रेखा इसारा कर रही है वह है कि शिक्षकों को सिर्फ पाथे पुस्तकों के ज्ञान को ही प्रदान करना नहीं है उसे विद्यार्थ सामाजिक संद्रव जो व्यक्तिगत संद्रव है उसके साथ जोडते हुए ज्ञान को प्रस्तुत करना है ताकि वह अपने ज्यान की रचना कर सके जिस सामाजिक परिवेश में एक बच्चा जीता है एक विद्यार्थे जीता है और जिन मानसिक दंदों के बीच वह जी रहा है उनकी संदर्व में ग्यान को प्रस्तुत करने का दायत तो एक शिक्षक का है और साथी सिक्षकों को उन्प्रशासनिक संदर्व और सामाजिक संदर्व के प्रती भी सम्वेदन सील होना चाहिए जैसे आप देखें कि विभिन प्रसासनिक परंपराएं आज भी विश्व में हैं जैसे कहीं राजतंत्र है कहीं लोकतंत्र है कहीं सामयवादी शाशन है तो जब एक सिक्षक एक विद्यार्थी के साथ बातचीत करता है तो उसे यह समझना चाहिए कि विद्यार्थी किस प्रकार के प्रसासनिक धांचे में जी रहा एक प्राणी है चाहिए लगातार सीखते रहना चाहिए और समाज और विश्व के प्रती उसकी क्या जिम्मेदारियां हैं उसे समझना चाहिए निरंतर अपने ज्यान में परिवर्थन परिवर्धन एक सिक्षक के लिए जरूरी है और जो दूसरा एक बहुत ही महत्वपुर्ण दायत तो है सिक्षक के उपर कि वो विद्यार्थियों को सिर्फ बिभिन परिस्थितियों में अनुकूलन स्थापित करने वाला ही ब्यक्ति न बनाए ऐसा ही विकास होना करे बल्कि यदि परिस्थितियां लोकतंत्र की व्यक्तिकत गरिमा के खिलाफ हो तो वह एक ऐसी बहतर परिस्थिति के भी निर्माण का साधन बने और विद्यार्थियों को प्रेद करे जो एक बहतर परिस्थिति हो एक लोकतांत्रिक को एक विद्यार्थी के सेल्फ कंसेट आत्मसंप्रत्य को समझना जरूरी है उसकी क्या शमताइन हैं क्या अभिरुचियां हैं सीखने के एक सिक्षक को इन सारी पक्षों पर ध्यान देना पड़ता है और एक सिक्षक को निरंतर अपने पेशे के प्रती उन्मुख होना चाहिए जो उन्मुखी करण का कारिक्रम होता है उस पेशे के संदर्व में जो नवीन शोध नवीन अनुभाव अर्जित किये गए हैं उसके अधार पर उसको और बहतर बनाने की जो प्रक्रिया होती है उसके प्रति एक सिक्षक को सजग होना चाहिए सिक्षक को अपने अंदर मानवी गुणों का भी विकास करना चाहिए एक रिस्ता उसका विद्यार्थी के प्रति समाज के प्रति विश्व जन्मानस के प्रति क्य और इशारा किया अध्यापक सिक्षा के लिए राष्ट्री पाठेचरिया की रूप रेखा 2009 में आई और इस अध्यापक सिक्षा के लिए राष्ट्री पाठेचरिया की रूप रेखा ने भी राष्ट्री पाठेचरिया की रूप रेखा 2005 के माननेताओं को स्विकार किया अब मैं इस समगरता में पेशेवर सिक्षक की विशेशताओं को आपके सामने बिंदवार रखने की कोशिश करूँगा। एक पेशेवर सिक्षक के लिए सकारात्मक्ता और वैचारिक खुलापन बहुत ही जरूरी बक्ष है। खुद को भी सकारात्मक्त विचारों से ओध प्रोत बनाएं और अपने विद्यार्थियों को और दूसरों को भी सकारात्मक्ता की और प्रेरित करें। बिना अच्छा स्रोता हुए एक व्यक्ति अच्छा वक्ता नहीं हो सकता। साथ ही शिक्षक के लिए जरूरी है कि वह जिन भी विशयों का सिक्षण कर रहा है वह बहुत ही विश्योषनियों हो और प्रामाणिकता पर आधारित हो और अपने कारे में एक शिक्षक को इमान प्रामाणिकत करना होता है वह तभी हो पाता है जब किसी का व्यक्तित्व सहज वस्वास्वाव और विद्यार्थियों में लगाव विश्वास का भाव पैदा कर सकता है साथ ही सिक्षक को व्यवस्थत्व संगठित होना चाहिए उसके कारे निश्पादन में विखराव योजना बद्ध तरीके से अपने दायत्तु का निर्वन करें और महत्वण बात है कि एक सक्षक को आत्म विश्वासी होना चाहिए एक और महत्वण पक्ष है सामवेगिक दृष्टी से संतुलन का डेनियल गोलमान एक महत्वण नाम है जिन्होंने सामवेगिक बुद्ध की होती है यानि कोई व्यक्ति कितना भावनात्मक स्थिर है कितना दूसरे की बातों को दूसरे की समवेदनाओं की समझ रखता है यह बात उसकी सफलता के पीछे 80 प्रतिशत भूमी का निभाती है तो एक सिक्षक के लिए बहुत ही आवश्यक पक्ष है कि वह सामवेगिक तृस्टि से संतुलित हो भावनात्मक रूप से स्थिर हो और यह इस्थिरता उसे अंतरवयक्तिक संबंद विद्यार्थियों के साथ उसके रिस्ते को बहुत ही मजबूत बनाएगी और यदि ऐसा नहीं होगा तो शिक्षक के लिए बहुत ही मुश्किल होगा अपने लिए अपने विद्यार्थियों की बातों को समझ नहीं पाएगा और इक सिक्षक को निरंतर उर्जावान बने रहना चाहिए साथी साथ एक सिक्षक को रचनात्मक होना चाहिए सर्फ शिक्षण के प्रती ही नहीं बलकि अन्यपाठ्थि सहगामी क्रियाओं के प्रती भी और अन्यपाठ्थि सहगामी जो कार्य हैं जैसे आपका संगीत है नाटक है चित्रकला है इन सबसे सिक्षण का रिस्ता कैसे स्थाबित हो इसके विशय में भी एक सिक्षक को बातचित करनी चाहिए एक सिक्षक को समवेदन सील वा तदनुभूती से पूर्ण होना चाहिए अंग्रेजी में इसे इंपैथी कहते हैं यह बताता है कि यह वो इस्थती है जब कोई ब्यक्ति किसी दूसरे ब्यक्ति के दुख को उसी अनुपात में महसूस करता है जिस अनुपात में सामने वाला ब्यक्ति कर रहा हो तो हम कहेंगे कि उसके अंदर तदनुभूती है तो तो सिक्षक यदि तदन्भूती विकश्चित कर पाए तो अपनी विद्यार्थियों के साथ जो उसका रस्ता है वो और अधिक मजबूत होगा, एक जो दूरी सिक्षक और विद्यार्थी के बीच है वो समाप्त हो जायेगी और विद्यार्थी सुरक्षा और स्नेह की के अंदर नत्र तुछमता हो और एक अच्छा नेता वो है जो दूसरों को भी आगे आने का मौका देता है एक सिक्षक को नत्र तुछमता उसके अंदर हो यह तो जरूरी है ही साथी साथ वो विद्यार्थियों के अंदर भी नत्र तुछमता का विकास करें और उन्हें भी आ निर्भर करता है, वो विद्यार्थियों के बीच. शम्मवाद करें और उनके साथ, साथ उनके ञ्यान की रचना में सहयोग प्रदान करें, और साथ ही मतपुन बिंदु है, कि उसे सूचना प्रद्योगी की में दक्ष होना चाहिए. जो कि बिना सूचना प्रद्योगी की में दक्ष हुए आज जादा से जादा लोगों तक वो अपनी बात को पहुचाने में सक्षम नहीं हो पाएगा और इस रूप में हम समगरता में कहें तो इन पेशेवर विशेषताओं से योक्त, स्रिक्षक, कक्षा, विद्याले और समुदाय में मननशील करता के रूप में अपने दायत्तु का निर्वहन करते हुए सामाजिक रूपांतरण का माध्यम बन सकता है सुरताओं आपने मुझे ध्यान पुर्वक सुना इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद एनाईयोस को धन्यवाद